काश मैं भी एक छोटी सी बच्ची होती, अपनी माँ की गोद में बैठती, माँ मुझे खूब सारा प्यार करती और खूब सारा दुलार करती, कितना अच्छा होता। जी हाँ प्यारे बच्चों, हम बड़े हो जाते हैं लेकिन फिर भी हमारा मन करता है कि काश हम छोटे से बच्चे होते और हमारी माँ हमें इतना ढेर सारा प्यार करती। बचपन में माँ बच्चे की कितनी देखभाल करती है, सारा दिन उसके आगे पीछे घूमती रहती है, उंगली पकड़कर उसको चलाती है और सारा दिन छोटे बच्चे के आगे पीछे घूमती रहती है। लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है, अपने काम खुद करने लगता है, तो माँ को लगता है कि बच्चा अब बड़ा हो गया है, अपने काम खुद करने लगा है, तो माँ भी अपने घर के कामों में व्यस्त हो जाती है और बच्चे को लगता है कि माँ अब मुझे उतना प्यार नहीं करती जितना बचपन में करती थी। लेकिन माँ तो माँ होती है, बड़े होने पर भी वो हमें उतना ही प्यार करती है, लेकिन फिर भी हम मानने को तैयार नहीं होते, क्योंकि छोटे बच्चों के साथ माँ का जो लगाव होता है, माँ पूरा समय उसके आगे पीछे घूमती है, तो हमें लगता है माँ बचपन में हमें ज़्यादा प्यार करती है। जी हाँ प्यारे बच्चों, अगर आपके घर में कोई छोटा भाई बहन है तो आपको ज़रूर लगता होगा कि मम्मी छोटे भाई या बहन से ज़्यादा प्यार करती है, क्योंकि मम्मी सारा दिन उसके आगे पीछे घूमती रहती है, हमारा तो ध्यान ही नहीं रखती। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब हम बड़े हो जाते हैं तो माँ हमसे उतना ही प्यार करती है, बस हमारे साथ उतना समय नहीं बिताती है, क्योंकि उसको लगता है कि अब हम अपने सारे काम खुद कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, क्या आपको भी ऐसा लगता है कि आपके मम्मी पापा आपके छोटे भाई बहन से ज़्यादा प्यार करते हैं? हाँ, मुझे भी अपने बचपन में ऐसा ज़रूर लगता था कि मेरे मम्मी पापा मेरे छोटे भाई से ज़्यादा प्यार करते हैं और मुझसे कम प्यार करते हैं। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो आप अपने विचार मेरे साथ साझा कर सकते हैं, आप मुझे मैसेज करके बता सकते हैं। अब मैं बड़ी हो गई हूँ और अब मैं खुद माँ बन गई हूँ, मेरे खुद के बच्चे हैं और मेरे बच्चों में भी वैसी ही भावनाएं हैं जैसी मैं बचपन में महसूस करती थी। अब मेरी बड़ी बेटी को लगता है कि मैं अपने छोटे बेटे से ज़्यादा प्यार करती हूँ और हमेशा खट्टी मीठी तकरार हमारे बीच में होती रहती है। वो हमेशा कहती है कि आप भैया से ज़्यादा प्यार करते हो और मैं उसको समझाने की कोशिश करती हूँ कि मैं दोनों से बराबर प्यार करती हूँ। मेरी भाषा हिंदी भाषा परिवार में आप सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है और ये सारी बातें हम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी पाठ्य पुस्तक वसंत का पाठ maisabsechhotihoou. हमारी कविता maisabsechhotihoou के कवि हैं सुमित्रा नंदन पंत। कवि सुमित्रा नंदन पंत द्वारा रचित इस कविता में बाल सुलभ चेष्टाओं का सुंदर वर्णन किया गया है। बच्चों को अपना बचपन कितना प्यारा होता है, हमेशा बड़े होने पर भी वो अपने बचपन की बातें याद करते हैं और ये सुंदर ढंग से इस कविता में बताया गया है। माँ का प्यार और साथ हर बच्चा पाना चाहता है। माँ के आंचल की छाँव को बच्चा कभी नहीं छोड़ना चाहता और जब वह बड़ा हो जाता है तब भी माता के आंचल की बातें, बचपन की बातें वो हमेशा याद करके खुश होता है।
वह जानता है कि उसके बड़ा होने पर बचपन के साथ साथ जो भी कुछ छिन जाएगा, वह हमेशा छोटा ही बना रहना चाहता है, क्योंकि उसको पता है कि बड़ा होने पर माँ छोटे बच्चे की तरह उसको इतना स्नेह नहीं दे सकती, इतना समय नहीं दे सकती। जिस प्रकार अब माँ उसके आगे पीछे घूमती है, बड़े होने पर ऐसा नहीं होगा और बच्चा किसी भी कीमत पर बड़ा नहीं होना चाहता। हमारी कविता मैं सबसे छोटी हूँ में एक छोटी सी बच्ची है और वह हमेशा छोटी बच्ची ही बनी रहना चाहती है। वह हमेशा अपनी माँ की गोदी में सोना चाहती है। वह सदा अपनी माँ का आंचल पकड़कर खेलना चाहती है। उसे ऐसा लगता है अगर वह बड़ी हो जाएगी तब माँ उसको इतना प्यार नहीं करेगी, माँ उसका इतना ध्यान नहीं रखेगी जितना कि बच्ची होने पर रखती है, क्योंकि उसे आशा है कि बड़े होते ही उसकी माँ की ममता में कमी आ जाएगी, माँ से उसका पहले जैसा साथ नहीं रहेगा। इन सभी आकांक्षाओं के कारण बच्ची हमेशा छोटी बच्ची ही बनी रहना चाहती है। प्यारे बच्चों, आपको भी तो कभी कभी लगता होगा कि काश हम और छोटे हो जाएं, क्योंकि आप मेरे से तो बहुत छोटे हैं, आप बच्चे ही हैं, लेकिन फिर भी आपको लगता है कि जितनी उम्र के आप हैं उससे भी कम उम्र के आप हो जाएं, ताकि मम्मी पापा का ज़्यादा प्यार प्राप्त हो सके, मम्मी पापा पूरा दिन आपकी देखभाल करें। आइए आनंद लेते हैं हमारी इस प्यारी सी छोटी सी कविता का, मैं सबसे छोटी हूँ। कवि सुमित्रा नंदन पंत जी। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोदी में सोऊं, तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी न छोड़ूं तेरा हाथ। बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे छलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। अपने कर से खिला धुला मुख धूल पोंछ सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। ऐसी बड़ी न होऊं मैं, तेरा स्नेह न खोऊं मैं, तेरे अंचल की छाया में छिपी रहूं निष्प्र निर्भय, कहूं दिखा दे चंद्रोदय। मैं सबसे छोटी हूँ। प्यारे बच्चों, आप भी इस कविता का सस्वर वाचन कर सकते हैं, इसका आनंद ले सकते हैं। आइए अपनी कविता की व्याख्या करते हैं, इसके अर्थ को और अच्छे से स्पष्ट रूप से समझते हैं। maisabsechhotihoukavita तेरी गोदी में सोऊं। एक छोटी सी बच्ची अपनी माँ से कहती है, मैं सबसे छोटी हूँ कि हे माँ, मैं सबसे छोटी होना चाहती हूँ, तेरी गोदी में सोना चाहती हूँ। तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ। अंचल यानी आंचल, और तेरे आंचल को पकड़ पकड़ कर हमेशा, सदा यानी हमेशा, हे माँ मैं तेरे साथ साथ फिरना चाहती हूँ, मैं तेरे साथ साथ दिन रात चलना चाहती हूँ। तुम जहाँ भी जाओगी माँ, मैं तेरा आंचल पकड़कर तुम्हारे साथ साथ घूमूंगी, तुम्हारे साथ साथ फिरूंगी।
कभी न छोड़ूं तेरा हाथ, और तुम्हारे हाथ को मैं कभी छोड़ना नहीं चाहती, तुम्हारे साथ मैं हमेशा रहना चाहती हूँ। बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे छलती है मात, कि हे माता, हे माँ, तुम बड़ा बनाकर हमें क्या करती हो, छलती हो। छलना यानी कपट करना, धोखा करना, मात यानी माता, कि हे माता तुम हमें बड़ा बना देती हो और फिर हमारे साथ छल करती हो, कपट करती हो, क्योंकि बचपन में तो सारा समय तुम हमारे साथ ही बिताती हो, जैसे जैसे हम बड़े हो जाते हैं तो तुम हमारा साथ छोड़ देती हो, हमें अपने काम खुद करने पड़ते हैं और तुम अपने घर के कामों में व्यस्त हो जाती हो। इतना समय हमें नहीं देती हो जितना समय बचपन में तुम देती थी, इसीलिए तुम क्या करती हो, छल करती हो। आगे छोटी बच्ची कहती है, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। और माँ बड़े होने पर तुम हमारे साथ इतना धोखा करती हो कि हमारा हाथ पकड़कर हमेशा हमारे साथ दिन रात नहीं फिरती हो, नहीं घूमती हो, हमारे हाथ को तुम छोड़ देती हो और तुम अपने घर के कामों में व्यस्त हो जाती हो। छोटी बच्ची की बस इतनी सी इच्छा है, इतनी सी आकांक्षा है कि वो हमेशा माँ के साथ रहे, माँ की गोदी में सोए, माँ के आंचल को पकड़कर दिन रात उसके आगे पीछे घूमती रहे। अब बच्ची आगे कहती है, अपने कर से खिला धुला मुख, धूल पोंछ सज्जित कर गात। अपने कर से खिला, कर यानी हाथ, और अब हम थोड़े बड़े हो गए हैं तो माँ आप अपने हाथों से हमें खिलाती हो, धुला मुख हमारे मुंह को साफ करती हो, धूल पोंछ यानी हमारी धूल मिट्टी को साफ कर देती हो, पोंछ देती हो, सज्जित कर गात और हमारे शरीर को सुंदर बना देती हो, गात यानी शरीर, उसको सजा देती हो, अच्छे अच्छे कपड़े पहना देती हो। थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। थमा खिलौने, थमाना यानी पकड़ाना, और हमारे हाथ में तुम क्या दे देती हो, खिलौने। नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। और बड़े होने पर माँ तुम हमें हमारे हाथ में खिलौना पकड़ा देती हो ताकि हम खुद से खेल सकें। और माँ अब तुम हमें परियों की कहानियाँ भी नहीं सुनाती। बचपन में जिन परियों की कहानियों को सुनकर हमें अपार सुख मिलता था, हमें आनंद मिलता था, अब बड़े होने पर तुम हमारे हाथ में खिलौना थमा देती हो और खुद से खेलने के लिए कहती हो, परियों की कहानियाँ भी नहीं सुनाती हो। नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। सुखद यानी सुख देने वाली, परियों की बात यानी परियों की कहानियाँ। ऐसी बड़ी न होऊं मैं, तेरा स्नेह न खोऊं मैं। आगे बच्ची कहती है, ऐसी बड़ी न होऊं मैं, कि इस प्रकार से मैं बड़ी नहीं होना चाहती। बड़े होने पर अगर तुम्हारा साथ छूट जाता है, अगर तुम मेरे साथ नहीं रहती हो, अगर तुम मुझे परियों की कहानियाँ नहीं सुनाती हो, तो इस तरह से मैं बड़ा होना नहीं चाहती। तेरा स्नेह न खोऊं मैं, और तुम्हारे प्यार को किसी भी कीमत पर मैं खोना नहीं चाहती। छोटी बच्ची को हमेशा ही माँ का प्यार चाहिए। अगर बड़े होने पर छोटी बच्ची के लिए माँ का प्यार कम हो जाता है, माँ के प्यार से वह वंचित रह जाती है, तो इस तरीके से वो किसी भी कीमत पर बड़ा होना नहीं चाहती। वो हमेशा हमेशा के लिए छोटा बने रहना चाहती है और माँ की गोदी में सोना चाहती है, माँ के आंचल को पकड़कर उसके पीछे पीछे चलना चाहती है।
आगे बच्ची कहती है, छिपी रहूं निष्प्रह निर्भय कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। निष्प्रह यानी बिना किसी इच्छा के। छोटी बच्ची को और किसी चीज़ की इच्छा नहीं है कि बड़े होने पर मेरी ये इच्छाएं हैं जो पूरी हो जाएंगी। छोटी बच्ची की सिर्फ और सिर्फ एक ही इच्छा है, वो अपने माँ के साथ रहना चाहती है, माँ का प्यार प्राप्त करना चाहती है। निर्भय यानी बिना डर के। जब बच्ची माँ के आंचल में सोती है, माँ के पास रहती है, तो उसको किसी प्रकार का कोई डर नहीं लगता, वो निडर रहती है। कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। चंद्रोदय यानी चंद्रमा का उदय होना। और प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं चंद्रमा को हम चंदा मामा कहकर बुलाते हैं। और बचपन में आपने भी अनेक लोरियाँ सुनी होंगी, अनेक कहानियाँ सुनी होंगी। तो चांद का, बच्चे का और माँ का एक अनोखा रिश्ता होता है। माँ चांद को दिखाकर अपने बच्चे को अनेक कहानियाँ सुनाती है, अनेक लोरियाँ सुनाती है और बड़ा ही आनंद बच्चा इन बातों में लेता है। इसीलिए छोटी बच्ची कहती है, छिपी रहूं निष्प्रह, बिना किसी इच्छा के माँ के आंचल में छिपी रहना चाहती है, निडर होकर माँ के पास रहना चाहती है और ये कहना चाहती है कि हे माँ, मुझे निकलता हुआ चंद्रमा दिखा दे। चंद्रमा जब उदय होता है तो तुम्हारी गोदी में बैठकर मैं चंद्रमा को देखूं और तुम मुझे ऐसे ही प्यार करती रहो जैसे हमेशा छोटे बच्चे को एक माँ प्यार करती है। बच्ची किसी भी कीमत पर अपने माँ के प्यार से वंचित नहीं रहना चाहती, माँ के आंचल से दूर नहीं रहना चाहती। उसके मन में ये भ्रम है कि बड़ी होने पर माँ का जो साथ मुझे मिला है वो कम हो जाएगा, माँ का जो प्यार है वो मेरे प्रति कम हो जाएगा। प्यारे बच्चों, ये बातें हर बच्चे के मन में आती हैं। आप खुद भी महसूस कर सकते हैं कि आप हमेशा छोटे बच्चे की तरह प्यार प्राप्त करना चाहते हैं। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है, वो जब बड़ा हो जाता है तो स्वतंत्र हो जाता है, अपने काम स्वयं करने लगता है, लेकिन फिर भी उसको बचपन की जो आदत होती है वो हमेशा याद आती है कि बचपन में सब मेरा कितना ख्याल रखते थे, मेरे छोटे छोटे काम मेरी मम्मी करती थी, मेरे पापा करते थे। आप भी ये बातें महसूस करते हैं, हम भी ये बातें महसूस करते हैं। और इन्हीं बातों को सुमित्रा नंदन पंत जी ने बड़ी ही सुंदर कविता के माध्यम से हमारे सामने प्रस्तुत किया है। मुझे तो लगा ये मेरे ही बचपन की कहानी है। और प्यारे बच्चों, मुझे पूरा विश्वास है आप भी ज़रूर इस कविता के साथ जुड़ गए होंगे। आपको भी लगा होगा कि हाँ हाँ, ये तो मेरे ही मन की कहानी है जो इस कविता के माध्यम से बताई जा रही है। लेकिन प्यारे बच्चों, बड़े होने के भी अपने फ़ायदे हैं, छोटे रहने के भी अपने फ़ायदे हैं। हर उम्र का अपना एक मज़ा होता है। बचपन में जिस तरह का प्यार हमें मिलता है, बड़े होने पर और उम्मीदें हमसे बढ़ जाती है, हम भी अलग तरीके से सोचना शुरू कर देते हैं। लेकिन माता पिता का प्यार हमेशा ही अपने बच्चे के लिए निस्वार्थ भाव से उतना ही होता है जितना वो बचपन में आपसे करते हैं। तो जैसे जैसे हम बड़े होते हैं तो ये बातें हमें समझ आने लगती है। लेकिन एक छोटा जो बच्चा होता है वो बड़ा ही जिद करता है और जिस प्रकार से छोटी बच्ची कविता में बातें कर रही है वैसी ही बातें एक बच्चे के मन में आना स्वाभाविक है।
प्यारे बच्चों, ये थी आज की हमारी कविता मैं सबसे छोटी हूँ। आशा करती हूँ आपको कविता समझ में आई होगी, आपको कविता बहुत पसंद आई होगी। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी कविता के अभ्यास के प्रश्न उत्तर के साथ। आइए चलते चलते अपनी कविता को दोबारा से पढ़ते हैं, दोबारा से अच्छे से इसका आनंद लेते हैं। आप भी मेरे साथ साथ जरूर पढ़िएगा। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोदी में सोऊं, तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी न छोड़ूं तेरा हाथ। बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे छलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। अपने कर से खिला धुला मुख धूल पोंछ सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। ऐसी बड़ी न होऊं मैं, तेरा स्नेह न खोऊं मैं, तेरे अंचल की छाया में छिपी रहूं निष्प्रह निर्भय, कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। प्यारे बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में इसी कविता के अभ्यास के प्रश्न उत्तर के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर पढ़ते रहिए। वीडियो आपको कैसा लगा अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।